जब हम पर्सनैलिटी को डिस्कस कर रहे होते हैं तो उसमें हम देखते हैं कि उसके एलिमेंट्स क्या हैं, कंपोनेंट्स क्या हैं और एक पर्सनैलिटी की कैरेक्टरिस्टिक्स क्या हैं, उसकी ट्रेट्स क्या हैं। उसके बारे में मुख्तलिफ़ थेररिस्ट ने मुख्तलिफ़ थेरीज बयान की हैं पर्सनैलिटी को डिफ़ाइन करने के लिए, एक्सप्लेन करने के लिए। तो यहाँ पे अल्पोर्ट ने सजेस्ट किया कि there are three major traits, that is cardinal, central and secondary traits. उसने पर्सनैलिटी को ट्रेट के हवाले से डिस्कस किया कि एक पर्सनैलिटी जो है वो इन ट्रेट्स के साथ जो है वो मूव करती है। अब वो तीन उसने जो नाम दिए हैं उसका मतलब ये है कि special trait which involves which gives the uniqueness to the personality is called cardinal trait. अच्छा, अब यूनिकनेस की जब हम बात करते हैं, uh, हम कहते हैं जी uh, वैसे तो हर पर्सनैलिटी यूनिक है, लेकिन यूनिक पर्सनैलिटी में भी डिस्कशन है। हम किसी को प्रोफेशन वाइज जो है वो पर्सनैलिटी अच्छी कह सकते हैं, लेकिन पर्सनैलिटी अपनी पर्सनल ट्रेट्स के साथ जब सामने आती है तो हम देखते हैं कि इस पर्सनैलिटी के अंदर डिसिप्लिन कितना है, इस पर्सनैलिटी के अंदर मॉडेस्टी कितनी है, इस पर्सनैलिटी की अपीयरेंस जो है वो कैसी है, इस पर्सनैलिटी की जो है वो मैनेजमेंट स्किल्स कैसी हैं, इस पर्सनैलिटी की जो है वो सोसाइटल इंटरेक्शन कैसी है, और इस पर्सनैलिटी ये स्टेबल है या इंस्टेबल है, और ये डिसीजंस लेने में कितना जो है वो स्ट्रॉन्ग पर्सनैलिटी है, वीक पर्सनैलिटी है। किसी की हम कहते हैं जी बड़े नर्व्स स्ट्रॉन्ग हैं, किसी को हम कहते हैं जी बड़ा अच्छा आदमी है, हमेशा पॉजिटिव सोचता है, कोई जो है जी ये बिल्कुल अच्छा आदमी नहीं है, हमेशा लोगों को नुकसान पहुंचाता है। तो ये सारी ट्रेट्स हैं जिसकी हम बात कर रहे हैं। तो वो कह रहा है वो ट्रेट्स जो किसी पर्सनैलिटी को यूनिक बनाती हैं, भाई ये इंसान जो है ये बड़ा अच्छा है, हमेशा ये आपके फ़ायदे की बात करता है और कभी भी जो है ये धोखा नहीं देने वाला और झूठ नहीं बोलता। ये वो ट्रेट्स हैं जो आपकी पर्सनैलिटी को इन चीज़ों के साथ यूनिक बना के पेश कर रही हैं। फिर उसने कहा कि cardinal trait is observed in almost all the behaviours throughout one's life. अच्छा, उसमें सेंट्रल uh, ट्रेट्स जो है वो ये कहता है कि सेंट्रल ट्रेट्स को जनरल ट्रेट्स कह रहा है कि कुछ इंसानों में जैसे जनरली है ना जी, हम अच्छा लगना चाहते हैं, हम लोगों की तारीफ़ को पसंद करते हैं, हम कभी भी जो है लोगों की बात तारीफ़ी टॉलरेट नहीं करते, हमेशा जो है हम चाहते हैं कि हमें अच्छी चीज़ें लोग गिफ्ट करें। ये जनरल ट्रेट्स हैं जिसमें आपके जनरल जो है ना मोटिव्स होते हैं, जिसके ऊपर आप जो है वो लोगों के साथ एक्सपेक्टेशंस रखते हैं और आप जो है वो किस तरह के नज़र आना चाहते हैं और किस तरह की सोसाइटी में किस तरह से मूव करना चाहते हैं। ये आपकी जनरल एक्सपेक्टेशंस भी हैं और जनरल लुक भी है जो आप बनाते हैं। तो यहाँ सेकेंडरी ट्रेट्स की जब वो बात कर रहा है तो वो कह रहा है कि ये वो कैरेक्टरिस्टिक्स हैं जो कि बिहेवियर्स को जो है किसी भी इंसान के उसको इन्फ्लुएंस करती हैं इन फ्यूअर सिचुएशंस।
फ्यूअर सिचुएशंस का मतलब ये है कि जैसे अब आप क्लास में लेट गए हैं तो वैसे तो जनरली आप सच बोलते हैं, लेकिन आज टीचर की डांट से बचने के लिए आपने झूठ बोल दिया। और आज जो है आपका दोस्त जो है आप उसकी बर्थडे पे नहीं जाना चाहते और आपने झूठ बोल दिया। आप जो है किसी को कोई आपसे काम ख़राब हो गया है तो अब आप बजाय ये कि उसको ट्रूथफुलनेस का मुजाहरा करें, आपने कहा कि बेहतर है लड़ाई से बचने के लिए झूठ बोल देना चाहिए। So in fewer situation when you react differently whatever you are presenting in routine life, that is called the secondary traits. Secondary का मतलब ये प्राइमरी नहीं है। कभी कभार जब कभी कोई ऐसी इमरजेंसी आई जिसमें आप अवॉइड नहीं कर सकते थे किसी भी चीज़ को, तो आपने वहाँ पे झूठ बोल के अपनी जान छुड़ाई। तो यहाँ ये जो तीन किस्म की ट्रेट्स हैं इसको अल्बर्ट कहता है जी हमारी पर्सनैलिटी जो है वो इनका कॉम्बिनेशन है। हम जो है जनरली कुछ कोर कॉम्पिटेंसीज होती हैं, कुछ हमारी जनरल कॉम्पिटेंसीज हैं जो हम अपनी जीन्स में से भी लेते हैं और एनवायरमेंटली भी लेते हैं, जो कि तकरीबन सारे इंसानों की ख्वाहिश होती है, एक्सपेक्टेशंस होती हैं कि हमें ये ये चीज़ जो है वो हमारी पर्सनैलिटी में नज़र आनी चाहिए, अच्छी ड्रेसिंग होनी चाहिए, हमें अच्छा नज़र आना चाहिए, हमें अच्छा खाना पीना चाहिए, और हमें ज़्यादा से ज़्यादा कुछ लोग होते हैं वो लोगों को सर्व करके खुश होते हैं, कुछ कहते हैं कि हमें सर्व किया जाए, और साथ ही जो है वो हर इंसान दोस्तों को पसंद करता है, कोई एक दोस्त रखता है, कोई ज़्यादा दोस्त रखता है, ये भी आपकी पर्सनैलिटी पे डिपेंड करता है। तो कहने का मकसद ये है कि कुछ चीज़ें जो कि हमारे में कॉमन हैं, एक तो उसने कहा है कि ये वो ट्रेट्स होती हैं, एक वो हैं जो कि ख़ास हालात में हम अपनी ट्रेट्स को शो करते हैं, और एक वो होती हैं कि जो कि हमें यूनिकनेस देती हैं, सिर्फ हमारे में होती हैं, वो किसी और में नहीं होती। तीन किस्म की ट्रेट्स को अल्पर्ट ने कहा जी पर्सनैलिटी को हम डिफ़ाइन कर सकते हैं।